किताब विपर्ण की रीततों साच्छदा मार्ग पागती जा लेखक सरदार गुर्बक सिंग काड़ अफगाना चौथे कांड़ दा छेमा पाग द्रिष्ट मान है सगल बेनासी वाहिकुर जी का खालसा वाहिकुर जी की फटे जुगो जुग अटाल सत्गुरु सिरी गुरु गरंसेव जी दा बड़ा जुरूरी अते अटाल सिदांत ये भी है के जेड़ा पदार्थ अक्षिया नड़ वेखिया जा रहा है अथवा संसार अचना दा सब कुझ समेदी मार हेट होन करके काट दा वद्दा है नाश्मंत है सत्गुरांदा फुर्मान है के बेखी जा सकंवाडी शैनाड मू करना जां उस प्रती कोई शर्दा बना लेनी मूर्खताई है द्रिष्ट मान सब बिनसी है क्या लगें गावार पन्ना आठ सो अट नजर आउन वाड़ा सारा कुझ मिथिया है चूट है नाश्मंत है द्रि विशे नू चंगी तरां द्रिड का लेन डाल गुर्बानी दे कई सिदांता नू समझन विच सुहूलत रहेगी सो एस बारे लिखे गुर्बानी शवदां दी विचार का लेनी लाहे बांद रहेगी नदरी आउन दा साब किछ बेंसै हर सेती चे तलाए सात कुर नाल तेरी पावनी लागे तां एसो जी पाए पन्ना नौ सो आठ अर्थ जगत विच जो कुझ पकी देश रहा है एस साब कुझ नाशवन्त है एस दा मो जह एस प्रती शर्दा त्याग के तु आपना चित प्रमात्मा नर जोड़ी रख पर एस समझ तदों ही पवेगी जदों तेरी प्रीत अत्वा गुरु प्रती तेरी पकी शर्दा बनेंगी नदरी आवे तेस सियों मो क्यों मिलिये प्रब अबनाशी तो है कर किरपा मुहे मार्ग पावो साद संगत कै अंचल लावो पन्ना आठ सो एक अर्थ एस सदा तेर रहन वाले प्रभू जो कुझ अखा ही मो बनिया रही दा है सो तू जो अखिया नदर देश नहीं सगदा ते इनू मैं केमे बेख सगदा ए प्रबू किरपा करके मैंनू जीवन दे सही रस्ते ते तोर मैंनू साद गुरु गुरु गरंसैब जी दी संगते लड़ लादे कीता क्या साला ये जिस जान दे बिलमन हुई नहिचल सच्चा एक है गुर्मख बूजय सो नहिचल हुई पन्ना एक हजार अठासी अर्थ उस दी बढ़ियाई करन दा कीलाब जो पैदा कीता हुए है पाव उसे दी ही बढ़ियाई करो जो अजहे पदा आर्थां दे पैदा करन वड़ा है क्योंके अटल हस्ती वा गुरू दी एस मातनू समझ लेंदा है वो अडोर चे तो जानदा है मेरे माना साथ गुर की सेवा लाग जो दी से सोविन सना मन की मात ते आग रहाओ पन्ना पंजाओ सब नाश बंत है इस विच्चों कोई चीज भी नार नहीं निबनी रखाओ नदरी आंदा नार न चल लई विखो को व्यो पाए साथगुर साच दिरडाया साच रहो लिव लाए नानक शवदी साच है कर्मी पल्ले पाए पन्ना चुरासी अर्थ बेशक निरना करके वेखलो जो कोज इन्ना अखा नड देसदा है जीव दे नार नहीं जा सकदा इसे करके साथगुर जी ने निष्चा कराया है कि सच्चा प्रभु ही नार निबन जोग है तांते प्रभु विच बिर्ती जोडो गुर्देव जी दा फुर्मान है जे प्रभु दी मेर होवे तांगुरु दे शबदे राही सच्चा हरी हिर्देविच वासदा है पर जदों सी साथगुरां दे उपदेश नू अख़्ु उले करके मन मत्यानिया गल्ना विच आके सुरुबरां दे इशनान नू अत्वा बेरी हेठले पाणी नू अपने दुखां दी नविर्ती दा साधन मान बैठीए तां फिर साथगुरां दे सेख के में अखवा सागदे है पर साधे मान दी कमजोरी ये है के साधी शर्दा ओस नाल ही बन दी है जिसनू अखिया नड वेख सकी है वेखे बिना मान पतीजदा नहीं अते पटकना बिचरेंदा है पर वेखी जा सकन वाली हर चीज नाशवन्त है अत्वा चूठ है चूठदा आसरा लेके सचे प्रभुदी सारनू के में समझ सकते है बिन देखे उपजे नहीं आसा जो दी से सो होए बिनासा बर्न सहत जो जापै नाम सो जोगी केवल नहे काम पन्ना ग्यारां सो सताथ अर्थ अद्रिष्ट प्रभुदी वेखनतों बिना उस दी प्राप्ती दी तांग नहीं उपजदी अते इस देखे संसार नर्मो बन्यारींदा है पर ए जो कुछ भी देखदा है एस साब नाशो जानवाड़ा है जो मनुक प्रभुदे गुनगउदा है ते प्रभुदा नाम जापदा है सिर्फ ओही असल जोगी है ते ओह कामना रहत हो जानदा है सिर्फ प्रभुदा सिमर नहीं काम होदा है किसे होर तर्म करमदी लोड नहीं है तर्ती ते बने किसे देव मंदर अथवा किसे महान तीर्थ पुवित्तर नदी सुरोवर आदे टिके रेंदा परोसा की करना होया जद साथ गुरांदा फुरमान ये है कि तर्ती आकाश चंद सूर जाद सब को जहीं नाश बनत है तर्त आकाश पताल है चंद सूर बेनासी बाद शाह शाह उमराव खान टार डिरे जासी अरंग तोंग गरीब मस्त सब लोग सिदा सी काजी शेख मसाइका सब बे उठ जासी पीर पैकांबर आउलिये को थेर ना रहा सी अरोजा भांग निवाज कतेब विन बुझे सब जासी लख चोरासी मेदनी सब आवै जासी निहचल साच खोदाए एक खोदाए बंदा अबनाशी पन्ना ग्यारां सो दुन्या दे इतियास वेच जिन्ने नी अवतार पैगंबर आपने आपनू राब जा राब दा पुत्तर अखोण वाले जा वली अल्ला हुए हन उन्ना विच्चों केवल साथगुरु नानक जी ही अजहे पर्म पुर्ख हान जिन्ना ने ए नहीं किया के ओ अबनाशी हन अते अपने पगतां दी रख्या करन लई फिर भी आया करन गे जा ओ राब दी कचैरी वेचे अपने चेलियां दी शफार्श करन गे साथगुरां दा सफ़ष्ट फुर्मान है के किसे मनुखदीतां हस्ती ही की है ए जो लखां कुरूडां सालांतों बने आरे तरती अकाश चंद सूर्ज आद सब नाशवंत हन बड़े बड़े राजे महाराजे पीर फकीर अते राब दे बने होए ए आउलिया सारे दे सारे इतों कूज कर जाने हन इना दी पूजा करनी अत्वा इनानों ही राब मान लेना वड़ी पोल है सदा काईम रहनवाडी अटाल हस्ती केवल परमातमा ही है अबनाशी प्रभूदी जाद विच लीन रहनवाडा बंदा जनम मरंदे गेड विचों निकल के उस दी अटाल हस्ती विच समा के आप भी अबनाशी हो जानदा है जनना तरम अस्तानानू अपने हत्थानाड बणा के असी अपनी मुकती दा साधन मन बैठ दे हाँ जनना दे दर्शनानू असी कोई ना कोई दुनियावी मांग लेके ही जान दे हाँ जनना देवी देवतियां देरेदार संत महात्मा आधनू मन इचे फल देन दी समरथा वाले मन बैठ दे हाँ जिनना अस्थाना आधनू रोगां दे नाश करन वाले मन के बियंत माया पेटा कर दे हाँ उनना तार्मक अस्थाना देवी देवतियां आध बारे साथ गुरांदा फ्रमान इस परकार है ताट तीर्थ देव देवालिया केदार मथूरा कांशी कोट तेतिस देवते सन इंदरे जासी सिम्रत साष्टर बेद चार खट दर्स समासी पोथी पंडत गीत कवेत कबते भी जासी जती सती सने आसिंग सब काले बासी मुन जोगी जम्मै सन जासी जोदी सह सो विन सना सब 92 नासी थिर पार ब्राम परमेशरों सेव कथेर हो सी पंना ग्यारां सो अर्थ देवतेयां दे मंदर केदारा मथुरा काशी आदक तीर थ ते ती करोड देवते इंदर देवतावी आखर नाश्वन थान चार वेद सिमर्तियां शाष्तर आदक तर्म पुस्तकां दे पढ़न वाले ते शेयां पेखां दे सादू अंतुनु चाल जानगे पुस्तकां दे विद्वान गीतां कवितामा दे लिखन वाले कवी भी जगतों कूच कर जानगे जतीस अतीस नियासी ए सारे भी मौत दे अदीन हन समादियां लावन वाले जोगी नागे जम दूद एवी नाश्वन्त हन मुकदी गाल जगत विच जो कुझ देसरिया है वो नाश्वन्त है हर एक ने जरूर नाश हो जाना है सदा काईम रहन वाला केवल पार ब्रह्म परमेशर ही है उसदा पगत भी जनम मरंतों रैत हो जानदा है जग रचना सब चूठ है सद्गरू फरमान कर देहन केहे मितर चंगी तरह समझ लै के सारी दी सारी जगत रचना उसे तरह चूठ है मित्या है अथवा नाश्वन्त है जे में किसे ने कोई कोठा शतन्डी रेत दी कांत बना ली होवे संसार दे सारे पदार्थ नाश्वन्त अथवा चूठ है जीवां दे सरीर वी संसार रचना दे पदार्थ है देह दे सरीर जां आकार सब नाश्वन्त है किसे आकार नू जां सरीर नू कलियान कारी मन लेना माया दा मो है, शलावा है, परम है, मूर्खताई है, अथवा चूठती पूजा है गुरु नानक सैव जी दे दसों ही पांच पूतक सरीर नाश वंतसन इसलिए साथ गुरां दा कोई सरीर भी साड़ा गुरु नहीं सी उना दा ग्यान जो अद्रिष्ट अते अमर है, ओ ही साड़ा गुरु है सिरी गुरु गरन सैव जी दा देषदे सरूप नू वपारी सजण माया कमाउन दी रुची नार छोटा वड़ा बना के वेच रे हन पर उस बारे पंथ किंतू नहीं करदा क्योंके देषदा सरूप साड़ा गुरु नहीं है साथ गुरां दे अजह सैंकडे सरूप बिर्द होके बिन सरेहन सिरी गुरु गरन सैव जी दा शब्द रूपी ग्यान गुरु है जो अद्रेष्ट सर्ब थानी अते सर्ब काली है उस विच लग मातरदा वदा काटा हो जाना सिखीली पूर्ण मौदा सुनिहा होएगा गुरु करानियां बेड़िगा आदी उचेची सेवा संबाल जरूरी है पर इनादी पूजा चूठ दी पूजा है किताब विपरन की रीत्तों साचदा मार्ग पाग तीजा लेखक सरदार गुर्बक सिंग जी काला अभगाना चौठे कांड़ दा छेमा पाग अवाज गुर्जांट सिंग रूपवाडी वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते